Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। आइए आज चलते हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के ऑफिशियल वेब पेज पे और यहाँ पे देखते हैं एडवर्टाइजमेंट में कौन सी पोस्ट आई हुई है। दोस्तों ये है इंडियन ऑयल का होम पेज। इसमें लिखा हुआ है all India open recruitment of experience non executive personnel in workman category. इसकी पोस्ट जो है वो वर्कमैन कैटेगरी के अंतर्गत आएगी। अब इसमें हम देख लेते हैं डिटेल एडवर्टाइजमेंट में क्या-क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो डेट डली हुई है दोस्तों, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ऑफ एप्लीकेशन, ये आपका हाईलाइट कर लेते हैं, ये आपका 9 जुलाई 2022 से शुरू हो चुका है और 29 जुलाई 2022 तक चलेगा। इसके लिए आपको ये जो वेबसाइट दी हुई है W W dot I I O C L dot com people careers slash job dot A S P X के साइट पे जाना पड़ेगा और यहाँ से आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। यहाँ पे टेंटेटिव डेट देख लेते हैं रिटन टेस्ट का, तो ये दिया हुआ है ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त 2022। और यहाँ देख लेते हैं शॉर्ट लिस्टेड, ये यहाँ पे आप इस पीडीएफ में बार बार एक चीज़ पाएंगे S P P T, S P P T T, तो ये आप ध्यान रखें, S skill proficiency physical test के लिए ये बार बार वर्ड यूज हो रहा है। अब इसमें हम देख लेते हैं कि इसका जो फाइनल रिजल्ट होगा वो कब होगा, तो ये है 14 अक्टूबर 2022 को। रिटन टेस्ट होगा 21 अगस्त 2022 को और जो फाइनल रिजल्ट होगा वो 14 अक्टूबर 2022 को होगा। अब आइए देख लेते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज। तो इसमें जो पोस्ट दी हुई है ये junior operator aviation grade first की है। इसमें जो अनरिजर्व पोस्ट टोटल पोस्ट है 5, अनरिजर्व की 3 और यहाँ पे एससी एक, एसटी एक, ओबीसी एक और एक्स सर्विसमैन के लिए एक। फिर है junior operator aviation grade first Karnataka state के लिए, तो 6 टोटल हैं जिसमें से 4 अनरिजर्व हैं, E W S zero, S C zero, S T one, O B C one और ओ बी सी वन और आपका ये यहाँ पे एक सर्विसमैन की एक पोस्ट है। फिर है junior operator aviation grade first Tamil Nadu Puducherry के लिए, यहाँ पे टोटल वैकेंसीज हैं 28 और इसमें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 16, ई डब्ल्यू एस के लिए है 2, एस सी के लिए 2, S T zero, O B C seven plus one और एक सर्विसमैन के लिए है 7। अब आइए इसमें देख लेते हैं इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए। तो दोस्तों इसके लिए जो क्वालिफिकेशन दिया हुआ है यहाँ देखिए आप, higher secondary class twelfth with minimum आप 45% Marks in aggregate 45 होना ही चाहिए, ये general EWS OBC candidate के लिए। और इसमें से जो 40% है ये S C S T, S C S T जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए, और साथ में valid heavy vehicle driving licence issued by the regional transport authority के द्वारा आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस ज़रूर होना चाहिए। और ड्राइविंग लाइसेंस के बाद आपके पास साल भर का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब आइए इसमें और देख लेते हैं प्रमुख प्रमुख बिंदु। सिलेक्शन कैसे होगा, तो इसमें जो पैरामीटर्स दिया हुआ है एग्जाम का, तो general aptitude including quantitative aptitude, थोड़ी सी मैथ रहेगी, reasoning abilities, basic English language, ये ऊपर के दो चालीस चालीस क्वेश्चन रहेंगे और इसका नीचे वाला जो बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज स्किल्स है ये ट्वेंटी रहेगा। इस तरह ये चालीस चालीस अस्सी बीस सौ। और इसमें और देख लेते हैं कि सौ क्वेश्चन होंगे, एमसीक्यू रहेगा और हर each correct answer shall carry one mark, और हर सही आंसर के लिए एक अंक निर्धारित किया गया है। And shall be no negative marking, और कोई भी निगेटिव मार्किंग रॉन्ग आंसर के लिए नहीं होगा। जनरल कैटेगरी के लिए क्वालिफाइंग होगा फिफ्टी परसेंट और जो अदर कैटेगरीज हैं उनके लिए फोर्टी परसेंट यहाँ पे दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और देख लेते हैं, जो रिटन टेस्ट का ड्यूरेशन दिया हुआ है वो नाइन्टी मिनट्स का है। और आगे आइए देखते हैं क्या दिया हुआ है प्रमुख प्रमुख बिंदुओं में। Other concession relaxation S C S T के लिए दिया हुआ है, वो आप इसमें देख लीजिएगा। फिर आते हैं एज लिमिट में, तो एज लिमिट कितनी होनी चाहिए, तो यहाँ पे मिनिमम अठारह साल और मैक्सिमम होना चाहिए ट्वेंटी सिक्स ईयर जनरल और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए। और जो अपर एज लिमिट में जो कंसेशन होगा एस सी एस टी के लिए होगा पाँच साल और तीन साल होगा O B C non creamy layer के लिए, यहाँ पे दिया हुआ है। फिर आइए देख लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की रिकनिंग किस डेट से मानी जाएगी, तो ये माना जाएगा आपका क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस, ये होगा आपका तीस जून 2022 के बेस पे। यहाँ पे पे और पर्क्स क्या रहेंगे, तो बेसिक पे के साथ आपका जो इंडस्ट्रियल पैटर्न का डीए है वो मिलेगा, एचआरए मिलेगा, मेडिकल फैसिलिटी मिलेगी, प्रोडक्टिविटी परफॉर्मेंस रिलेटेड पे मिलेगा, ग्रेजुएटी है और ग्रेजुएटी कंट्रीब्यूटरी प्रोविडेंट फंड है, एम्प्लॉय पेंशन स्कीम है। इस तरह बहुत सारी योजनाएँ जो सेंट्रल गवर्नमेंट की रहती हैं वो रहेगा। और देख लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस कितनी रहेगी, तो यहाँ पे देखिए आप general E W S and O B C candidates are required to pay one fifty rupees और साथ में आपका जो एडिशनल बैंक चार्जेज होगा उसके लिए, मतलब जो दूसरे कैटेगरीज हैं उनके लिए फीस नहीं होगी, नहीं तो यहाँ पे मेंशन किया रहता।
यहाँ पे दिया हुआ है आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। जैसे ऊपर अपन ने मेंशन किया है कि आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, तो यहाँ पे ये दिया है। ऊपर जहाँ पे मैंने हाईलाइट किया था वहाँ पे लिंक दी हुई है। और इसके लिए आपके पास ये होना क्या क्या चाहिए, डेट तो देख ही चुके हैं। इसमें देख लीजिए proof of date of birth, इसमें tenth standard, S S L C, matriculation certificate, marksheet mentioning date of birth, school leaving certificate, ये चल जाएगा। Certificate of prescribed educational qualification, H S C marksheet चलेगा। Valid heavy motor vehicle H M V, driving licence चलेगा। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए साल भर का कम से कम। अटेस्टेड कॉपी जो है E W S, S T, S C, O B C, non creamy layer certified in prescribe format issued by competent authority, जो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उससे आप उसके साइन होना चाहिए। कॉपी ऑफ सर्विस बुक, यदि आप एक सर्विसमैन हैं तो जो आपकी सर्विस बुक की कॉपी है और जो डिस्चार्ज सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। और रिसेंट का colour passport size photograph, signature in blanking. एक बार हम डेट देख लेते हैं तो 9 जुलाई 2022 से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो चुका है। ये चलेगा 29 जुलाई 2022 तक। Date for written test tentative जो दिया हुआ है वो 21 अगस्त है। रिजल्ट जो है शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का वो आ जाएगा 26 सितंबर 2022 को। Tentative date of uploading the result of short listed candidate of the written test, इसकी डेट दी हुई है 6 सितंबर 2022। और verification of document and S P P T, तो ये होगा आपका 20 से 24 अक्टूबर के बीच में, और सॉरी ये होगा आपका 20 से 24 सितंबर 2022 के बीच में। और यहाँ पे जो टेंटेटिव डेट लिया हुआ है अपलोडिंग फॉर फाइनल रिजल्ट, ये है 14 अक्टूबर 2022। तो दोस्तों ये रही संपूर्ण डिटेल वर्कमैन कैटेगरी के लिए इंडियन ऑयल में। आशा है, विश्वास है आप सारी चीज़ें समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। फिर से नए गवर्नमेंट वैकेंसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सबको जय हिंद, थैंक यू।